Good morning students. Today we are going to continue exercise 4.1. Students last videos में हमने इस एक्सरसाइज के सिक्स सम्स कंप्लीट कर लिए थे। आज हम नेक्स्ट फाइव सम्स करेंगे इस एक्सरसाइज के। ओके स्टूडेंट्स, सारी की सारी वर्ड प्रॉब्लम्स हैं, आपने बहुत ध्यान से समझनी है। पहले स्टेटमेंट पे फोकस करेंगे, उसके बाद सोल्यूशन करेंगे। Okay so students, our sum number seven is write two whole numbers which when added or multiplied with themselves give the same result. देखिए स्टेटमेंट में क्या गिवन है, हमें दो होल नंबर्स बताने हैं which when added or multiplied with themselves, जिनको अगर मैं उनके साथ ही, इट मीन्स खुद के साथ ही उनको ऐड करूं या खुद के साथ ही उनको मल्टीप्लाई करूं तो आंसर दोनों केसेस में क्या आए। इट मीन्स ऐसे नंबर बताने हैं जिनको आप खुद के साथ ही ऐड करने पर खुद के साथ ही मल्टीप्लाई करने पर दोनों के दोनों केसेस में आंसर हमारा क्या आए, सेम आए। और हमें ऐसा एक नंबर नहीं, कितने नंबर्स बताने हैं, टू नंबर्स बताने हैं। देखिए स्टूडेंट्स, ऐसे टू होल नंबर्स क्या होते हैं हमारे पास, ज़ीरो और टू होते हैं। अब बात आती है कैसे कैसे हम इसको वेरीफाई कर सकते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, कैसे हम वेरीफाई करेंगे इसको। Verification for zero and here verification for two. Zero के लिए कैसे वेरीफाई करके दिखाएंगे और टू के लिए हम इसको कैसे वेरीफाई करके दिखाएंगे। देखिए स्टूडेंट्स, अगर मैं ज़ीरो को ज़ीरो से क्या करूं, मल्टीप्लाई करूं, तो कितना आंसर आ रहा है, ज़ीरो। अगर ज़ीरो को ज़ीरो में ऐड करती हूँ तो भी कितना आंसर आ रहा है, ज़ीरो। तो ये तो वेरीफाई हो गया। इट मीन्स ज़ीरो एक ऐसा होल नंबर है जिसको अगर मैं खुद के साथ मल्टीप्लाई करूं या खुद के साथ ऐड करूं तो आंसर दोनों केसेस में क्या आए, सेम आए। तो आ गया हमारा आंसर। ऐसे ही हम टू के साथ कर सकते हैं। वेरिफिकेशन फॉर टू। देखिए स्टूडेंट्स, इसमें क्या होगा, आप टू को टू से मल्टीप्लाई करके, खुद को खुद के साथ, टू को टू के साथ, तो आंसर कितना आया, फोर। अब अगर टू को टू में ऐड करते हैं तो भी आंसर कितना आ रहा है, फोर आ रहा है। इट मीन्स एडिशन करने के बाद और मल्टीप्लाई करने के बाद टू को टू से आंसर दोनों केसेस में क्या आ रहा है हमारा, फोर आया है। इट मीन्स हमारे दोनों नंबर्स क्या हो गए? ज़ीरो एंड टू। ज़ीरो और टू ऐसे होल नंबर्स हैं, अगर इनको खुद के साथ ही ऐड करें या खुद के साथ ही मल्टीप्लाई करें तो आंसर हमारा क्या आएगा? दोनों केसेस में सेम आएगा। ओके स्टूडेंट्स, ज़ीरो के लिए आपने अलग से शो करना है, टू के लिए आपने अलग से शो करना है। Now our next sum is, ध्यान से करना है स्टूडेंट्स आपने। Sum number eight, give an example to show that a minus b minus c not equal to a minus b minus c. देखिए स्टूडेंट्स, जब हमने प्रॉपर्टीज़ करी थी होल नंबर्स की, तो एक प्रॉपर्टी थी हमारे पास एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी में हमारे पास क्या होता था, थ्री नंबर्स लेते थे और उनके ऊपर ऑपरेशन अप्लाई करते थे। यहाँ पर सब्ट्रैक्शन के केस वाली दे रखी है ये। अब देखिए, आपको मैंने तब भी बताया था कि सब्ट्रैक्शन के केस में एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होल्ड ही नहीं करती है। It means a minus b minus c का answer a minus b minus c के इक्वल नहीं आता है, नॉट इक्वल होता है। अब इसको प्रूव करने के लिए हमें एक एग्जाम्पल देना है इस सम के अंदर। सो स्टूडेंट्स, एग्जाम्पल कोई भी दे सकते हैं हमारे पास। मैं एक एग्जाम्पल दे रही हूँ आपको। अगर आप ए की जगह पर लें टेन, बी की जगह पर लें फोर और सी की जगह पर लें आप टू, तो अब हमें ये वेरीफाई करके दिखाना पड़ेगा। नाउ ये तीनों वैल्यूज़ हम कहाँ पे पुट करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में। अब हमारी लेफ्ट हैंड साइड क्या है, a minus b minus c. अब ए की जगह पर टेन, बी की जगह पर फोर, सी की जगह पर टू। Now BODMAS use करेंगे, पहले टेन में से फोर माइनस होगा, सिक्स आ जाएगा, सिक्स माइनस टू कितना हो जाएगा, फोर। तो लेफ्ट हैंड साइड का आंसर कितना आ गया स्टूडेंट्स, फोर आ गया। अब हम राइट हैंड साइड करते हैं। हमारी राइट हैंड साइड कितने की, कितनी है, a minus b minus c है। ये ब्रैकेट का होता है स्टूडेंट्स, इसमें मेन फोकस। यहाँ पर ए माइनस बी ब्रैकेट के अंदर थे और यहाँ पर बी माइनस सी ब्रैकेट के अंदर। इट मीन्स हमने ब्रैकेट को पहले सोल्व करना है। अब अगेन ए की जगह पर टेन आ जाएगा, बी की जगह पर फोर और सी की जगह पर टू। अब इसको भी सॉल्व कीजिए, टेन माइनस, पहले ये सॉल्व होगा, टू आ जाएगा, टेन माइनस टू कितना हो जाएगा, एट। तो आपने क्या देखा स्टूडेंट्स, यहाँ पर आंसर एट आ रहा है और इधर आंसर फोर आ रहा है। लेफ्ट हैंड साइड फोर आई है, राइट हैंड साइड एट आई है। It means left hand side is not equal to right hand side. So we can say a minus b minus c is not equal to a minus b minus c. Okay students, और भी कोई एग्जाम्पल आप लेके कर सकते हैं इसको, ज़रूरी नहीं आपने यही करना है। Okay students, now let's come to our next sum.
इसको ध्यान से समझना है बच्चों आपने बहुत ज़्यादा। Sum number nine, in a five storied mansion there are 18 rooms on each floor and in every room there are 20 switches. How many switches are there in all the rooms of the building? Mansion एक बिल्डिंग टाइप ही होता है स्टूडेंट्स, कई स्टोरीज कई मंजिल होती हैं उसके अंदर। अब देखिए जो हमारा मेंशन गिवन है उसमें फाइव स्टोरीज हैं, पाँच मंजिल है। Okay, now there are eighteen rooms on each floor, हर एक फ्लोर पे। अब देखिए स्टूडेंट्स इसको आप ऐसे समझिए, one two three four five, five storied mansion है ना, ये ground floor, first floor, second floor, third floor, fourth floor. Okay students, तो ये फाइव स्टोरीड मेंशन ऐसे होता है हमारा। इसमें कितने फ्लोर्स मिलेंगे आपको? One two three four five, five floors मिलेंगे। ओके स्टूडेंट्स, नाउ इसमें हमें क्या बताना है, एटीन रूम्स हैं एक फ्लोर के ऊपर, एक फ्लोर के ऊपर कितने हो गए? एटीन रूम्स। इसमें भी एटीन रूम्स हैं, नेक्स्ट में, नेक्स्ट में भी एटीन है, नेक्स्ट में भी एटीन, उससे नेक्स्ट में भी एटीन। हर एक फ्लोर पर कितने रूम्स हैं? एटीन रूम्स हैं। और there are twenty switches in every room, एक रूम में स्विचेस कितने हैं? ट्वेंटी स्विचेस हैं। तो हमें क्या बताना है? टोटल स्विचेस बताने हैं सारे के सारे रूम्स के अंदर। देखिए स्टूडेंट, सबसे पहले हमारे मेंशन में फ्लोर्स कितने हैं, total floors in the mansion ये लिखेंगे हम पहले। टोटल फ्लोर्स कितने हैं? फाइव हैं। ध्यान से समझना है। टोटल फ्लोर्स कितने हो गए? फाइव हो गए। अब एक फ्लोर पे रूम्स कितने हैं? रूम्स ऑन वन फ्लोर, एक फ्लोर पे एटीन रूम्स हैं और टोटल फ्लोर्स हैं कितने? Five. Rooms on five floors कितने हो जाएँगे? Eighteen multiply by five, it means ninety rooms हो गई। अब सो टोटल रूम्स कितने हो जाएँगे हमारे पास? नाइन्टी, नाइन्टी रूम्स आ गए टोटल। और एक रूम में स्विचेस कितने हैं? ट्वेंटी स्विचेस हैं। Switches in ninety rooms, total rooms ninety है, एक रूम में स्विच ट्वेंटी है, तो नाइन्टी रूम्स में स्विचेस कितने हो जाएँगे? Twenty multiply by ninety, it means two nine जा एटीन जीरो जीरो स्विचेस। तो आपने स्टूडेंट्स ऐसे करना है इसको। फाइव स्टोरीड बिल्डिंग थी, इट मीन्स फाइव फ्लोर्स हैं उस पर, ground floor, first floor, second floor, third floor, fourth floor. Okay students, पाँच फ्लोर्स हो गए हमारे पास। ओके, और एक फ्लोर पे एटीन रूम्स हैं और एक रूम में ट्वेंटी स्विचेस हैं। आपने बस इन चीज़ों पे ज़्यादा फोकस करना है। ओके, फाइव स्टोरीड बिल्डिंग है, तो इस तरीके से आपने ये सम करना है स्टूडेंट्स। अगर स्टेटमेंट चेंज भी हो जाती है तो भी आपको आना चाहिए। Okay, now let's come to our next sum.
Our sum number 10 is, in a cricket test series, Kusum scored 53 runs in first inning and 45 runs in second inning, while Mitali scored 45 runs in first inning and 53 runs in second inning. Who scored more runs? देखिए स्टूडेंट, स्टेटमेंट बेशक आपको बड़ी लग रही है बट ये सोल्यूशन इसका बहुत ईजी है। देखिए एक क्रिकेट टेस्ट सीरीज हुई है, कुसुम ने फर्स्ट इनिंग में 53 रन्स लिए हैं और सेकंड इनिंग में उसने 45 रन्स लिए हैं। कुसुम, देखिए सोल्यूशन मैं आपको बताती जाती हूँ साथ साथ। Kusum scored in first inning, Kusum ने फर्स्ट इनिंग में कितना स्कोर किया? 53 रन्स। सेकेंड इनिंग में कितना किया है? 45 रन्स किए हैं। तो टोटल स्कोर कुसुम का कितना हो जाएगा? 53 प्लस 45, ये हो जाएगा बच्चों 98 रन्स। तो कुसुम ने टोटल कितना स्कोर किया? 98 रन्स। नाउ नेक्स्ट जो दूसरी लड़की है वो कौन है? मिताली। टू गर्ल्स हैं हमारे पास, एक कुसुम है और एक मिताली है। Okay, Mitali scored 45 runs in first inning. अब दोनों इनिंग्स में उसने भी स्कोर किया होगा कुछ ना कुछ। फर्स्ट इनिंग में 45 किया है और सेकंड इनिंग में उसने किया है 53, ऑपोजिट किया है। Okay, who scored more runs, हमें ये बताना है किसने ज़्यादा रन बनाए। ओके, मिताली स्कोर्ड, अब हम क्या लिखेंगे? कुसुम का स्कोर हमने फाइंड आउट कर लिया। Mitali scored in first inning is equal to 45 run. First inning में मिताली ने कितने कितने रन्स लिए? 45। अब सेकंड इनिंग में कितने लिए हैं उसने? 53 रन्स लिए हैं। Now total score of Mitali कितना हो जाएगा? 45 प्लस 53, इट मीन्स ये कितना हो जाएगा? 98 रन्स। अब देखिए स्टूडेंट्स, हमने क्या देखा इसमें, यहाँ पर भी टोटल रन्स 98 आ रहे हैं, यहाँ पर भी 98 आ रहे हैं। इट मीन्स दोनों ने सेम ही स्कोर किया है। So we will write they scored same runs. It means दोनों ने सेम ही रन बनाए हैं। ओके स्टूडेंट, स्टेटमेंट थोड़ी लंबी थी बट बहुत इजी है ये वाला सम। कुसुम ने 53 रन्स फर्स्ट इनिंग में और 45 सेकेंड इनिंग में। मिताली ने फर्स्ट इनिंग में 45, सेकेंड इनिंग में 53। तो हमें क्या बताना था कि किसने ज़्यादा रन बनाए। हमने क्या देखा, कुसुम का टोटल स्कोर 98 और मिताली का भी 98, तो दोनों ने सेम रन स्कोर किए हैं। Okay student, so this type you have to do. Now our next sum is, in a book there is a puzzle after every 8 pages. Puzzle given है बुक के अंदर हर 8 पेजेस के बाद। If there are 176 pages in the book, how many puzzles are there in the book? अब हमें ये बताना है अगर बुक में टोटल 176 पेजेस हैं तो उसमें पजल्स कितने हैं? पेजेस तो इतने हैं स्टूडेंट्स, हमें पूछा क्या गया है? पजल्स पूछे गए हैं कि पूरी बुक में कितने पजल्स हैं। अगर बुक के अंदर हर आठ पेजेस के बाद एक पजल आता है तो ओके। नाउ सबसे पहले हम क्या लिखेंगे? गिवन। गिवन क्या है यहाँ पर? There is a puzzle after every eight pages in a book. Puzzle है बुक के अंदर हर आठ पेजेस के बाद। अब टोटल पेजेस कितने हैं? 176। Now total pages in the book कितने हैं? 176। ओके, अब हमें बताना क्या है? नंबर ऑफ पजल्स। अब देखिए स्टूडेंट्स, 176 पेजेस हैं, बुक में आठ पेजेस के बाद एक पजल है। तो अगर हमें number of puzzles find out करना है तो हम क्या करेंगे? यहाँ पर डिवाइड करेंगे। 176 को टोटल पेजेस को किससे डिवाइड करेंगे? एट से। इट मीन्स पजल जो है कितने पेजेस के बाद है उसके साथ। अब डिवीज़न आपने परफॉर्म करनी है, कैसे करेंगे? एट डिवाइज़र है, 176 हमारा डिवाइडेंट है। नाउ टू पे जाएगा ये, एट टू जा सिक्सटीन, वन सिक्स को नीचे लेके आएँगे, एट टू जा सिक्सटीन, रिमाइंडर कितना आ गया? ज़ीरो। इट मीन्स जो ट्वेंटी टू है वो है हमारा कोशेंट। जो नंबर ऑफ पजल्स कितना आ गया हमारे पास? Twenty two. It means you can write so there are twenty two puzzles in the book. It means पूरी बुक के अंदर कितने पजल्स हैं स्टूडेंट्स? ट्वेंटी टू पजल्स हैं। ओके स्टूडेंट्स, पजल्स मीन्स जो पहेली टाइप होता है जिसमें कुछ उलझा के पूछा हुआ होता है। ओके स्टूडेंट्स, हमें उसमें अपना माइंड अप्लाई करना होता है तब हमारे पास आंसर आता है। तो बुक के अंदर हर एट पेजेस के बाद क्या था? एक पजल था। If there are 176 pages, total pages 176 थे, हमें ये बताना था कि टोटल पजल्स कितने हैं। Okay students, so students up to this you have to complete your notebook. 11 sums तक आपने अपनी नोटबुक कंप्लीट कर लेनी है and in neat and clean handwriting. Okay students, thank you.